लेकिन गंटे में पूरा चप्टर हम खतम कर सकते हैं अगर बात करें हम यहाँ पर कि है क्या तो सब्सक्राइब दूनिया में किसी की पावर कर दो चोड़के तो उसका अगर मैं प्लस बीकी पावर वन कर देता हूं तो सब्सक्राइब कि अब चाब यहां पर क्या आजा गा और यहां फासी बात है उस टेम्स आपका आप सब्सक्राइब ग्लास बीस्कृर आपका फॉर्मुला दिया राइध भ्ह ने अगर यहां अगर ने श्क्राइब आप गढदा हूं उसके समय तो अगर कि कि मैं उतालिया था च्प्लिस अगर मैं क्या करता हूं क्या magnet यहां पर प्लस घ्यां कर सकते हैं तो आप वहां पर क्या करोगे उसका फॉर्मूला खूल लोगे हैं एक लस्ती इए स्क्वैर भी जैद मेश्टियों अपर आप इसे कर सकते हैं यहां अपर और प्र आगे वैसी भी मल्टिक्ला हुआ थो एक्यूब होजएगा थ्री एए स्क्वेर बी स्क्वेर बन जायगा फिर हो यहां पर थ्री एबी क्यूब नगा लास्ट में वी की पावर फूर बन दाए पिर आप क्या करेंगे इस वाले पार्ट को अपसमें एड़ कर देंगे तो वह सिंपल सा बन जाएगा एकी पावर फोर प्लस 3aqb प्लस 6a2b2 प्लस एबीक्यूब प्लस एक्यूब बी प्लस 3abq और आखरे में भी अब ठीक है यह तो आपने कर लिया अगर मान लो अगर मैं देख लो कितना हाड होता जा रहा है एक प्लस बीकि पावर तो आप कैसे बता होगे तो यह हमारे लिलत अच्छा नहीं है कि हम इस तरह से चीजों को सॉल्व करें एक तरह से इस चीज इस चीज़ से वह सब्सक्राइब करेंगर को से निकलके आप यह भी अरुन है यह यह पहले जो नहीं बहुत मैटमेट्ब कि वह बहुत मैं सैंटिस्ट और वह बहुत मैठमेटिक्स भी थे ते इना सेमी में काम कर रहे होते थी तो बहुत सारे जो बहुत सारे साथ थे पहले वहां आपके इंडरेक्टी वहां भी काम करते थे वह उनको जरूर थी तो बाइनोमली वह ऐसे एक साथ टेस्ट में से अब लोने क्किया लोने के पोला कि देखे हम करते क्या यूस किया था यह भी धिया तो फार्स ट्राइंगल कि ने बोला कि मैं फस्ट इंडेक्स इंडेक्स आंगी इस तरह से और यहां पर कोफिशेंट ले लिए समझना में क्या बोट रहा हूं समझ जाओ तो बत अच्छी बाता वनना कोई दिक्त नहीं है जिरो ले लिया तो उसके आपको इस तरह से तरह से आप आगे चलेंगे तो उन्होंने क्या कहा अब बाइनोमिल की एंट्री होती है तो अगर हम बात करें तो हम जानते हैं कि जो इस तरह से होता है तो अगर मैं थोड़ा दिमाग लगाऊंगा अगर मैं लिखता हूं तो विडियो सब्सक्राइब देख सकते हैं तो यह क्या हो झाँगा तो चाहिए पिर मैं आपको दिखां तो मैंने तो इस हो जाएगा तो जैसे समझना इसको मैंने क्या रिखा यह आपका जीरो इंडेक्स है तो इसको मैंने लिए यहां पर पहली पुश्शन पर नाती है फिर यहां पर दूसरी पुश्शन पर दूसरी पहली जीरो यहां पर यहां पर इसा आप आप नीचे बढ़ते जाओगे तो नहीं क्या कहा कि जब भी किसी का आपको अब निकार नहीं है तो उनके को रखने का तरीका आपको इस तरह से यूज करना है कैसे अब हम फॉर्म निकार करें देखी तो क्या बोलता है आपका यह बोलता है जैसे एक्जामपल के लिए अगर मैं बात करूं आपसे मैंने दिखा एक प्लस बी की पावर सेवन लिखा मुझे अब कैसे क्या करूंगा सेवन सी जी जीरो मैंने इंटू यहां क्या किया और है ने 7 तो बीकी पावर कितनी बचेगी वो बचेगी आपकी सेवेन माइनस जो भी आपने यह पावर दिये यानि सेवेन सेवन रहां इस तरह से आपको चलता हो सब्सक्राइब और ऐसे आपको सारी सारी टों तो मैं आपको सिंपल वे में एक अगरा को सीधे फॉर्मला बता दू कि बाइनोमियल थियोर्म क्या हो जाएगा आपका बैइनॉमिन थ्यूरम विए है एनी पॉजिटिव एग इन एटिजर एटेजर एज ऑन आप इन बात करूं गुंद ट्रों एनी पॉजिटिव इंटीजर अ कि इसका सिंपल सा फॉर्मुला क्या यहां पर यहां पर देखेंगे तो यह निकल करें आता है की पावर-न तिकन याद कैसे करना आपको जाहां सुक्राइक तरिका देखे एट जिए जीरो इसी को भी पहले लेको किसी को बार में कुछ फ़र्क नीपरता टेक एक की पावर लगा दी अपने किखा लगादी है तो 301-3-1-1-1-1-1-3-2-1-2-3-2 k की पावर को कम करते जाएंगे और बीकी पावर को बढ़ाते जाएंगे एंड ऐसे चलते रहेंगे फिर मानीजिए यहां पर आगया एंसी चलते रहो यहां पर क्या गया कोई यहां पर न सी एड यहां पर इस यहां पर इसी तरह से याद हुने चाहिए चोटे में आप याद कर सकते हैं इस तरह से याद होना चाहें एक तरह से इसको में लिखना चाहें तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं कि इस समेशन ओफ फिक है आप जीरो से एन तक वेर इस समेशन ओफ एन सी आर और एटू दी पार एन माइनस आर बी टू दी पार आर इसमें आप आर की वेलिव चेंज करते जाओ और आपको आपको अलग अलग वेलिव मिलती जाएंगी जो भी पूरे फॉर्मली की अलग जो च्राव होगी इसका और इसको आप नहीं है आप इसको किस यह सब्सक्राइब नहीं यह बात जा चलिए तो यह संन्य आ गया अब सुने लें यह जो होते हैं को देख रहे हैं अच्छे से इस फॉर्मले गड़ते देखेंगे तो यहाँ पर जो आपको को फिशन्ट गॉफिशन्ट ही तो है जाओ और मैं इसकी बात करूं हुआ यहाँ पर इसकी बाद तो यह जो एंसी आर होता है ना जो भी एंसी आरा आर के अलग लग लग इसके लिए फॉर आर इस इकुल टू जीरो वन टू थ्री इकाहां तो देगा इन इन सब क्या बोलते हैं आपका इन सबको बिटा हम बोलते हैं आपके बाइनोमियल कोफिशेंट्स इस अब कुछ देखना जाएंगे अच्छा एक और बात मुझे आपको यहाप समझानी है यह नोट पॉइंट की तरह समझ सकते हैं सारी चीज़ें को खॉमला तो आपको कि तोटल नंबर ऑफ टरम्स कितनी है तो वैसे इस चीज़े यह यह एक दो दो फिर तीन फिर चार यह कब तक जाता रहेगा याद रखना है कि एन प्लस वन टाइम्स ऐसा आपका आएगा क्यों कि चीज जो है ना बेटा वो जिरो से स्टार्ट हो देखो यहां जीरो फिर फिर फूर ऐसे जाते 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 एंड जा रहा है तो वन टू थ्री होई और आपको जाद करिने में परिशानी हो तो आप लेने बहुत सीम्पला से एक्मपल्ल स्वाई का हूल स्क्वर है ये यहां पर esté trail स्कोलते है तो यहां तो किया Mexican प्लसे आता है किट्नी यृटर्मना थ्री एक्ष अप्थे टर्म स्कालिया होगा थे 2 plus 1 which means n plus 1 terms है तो जब भी आप किसी की power खोलते हो तो उसकी जो terms निकल के आती है वो आपकी n plus 1 निकल के आती है ठीक है I hope कि यह चीज भी आपको समझने आ गही होगी चलिए बहुत अच्छी बात है next some special cases के हम यहां बात पुलते है we'll talk about some special cases जब इस बाइनोमियल की जो फॉर्मुले को हम अलग अलग कैटिगरी में कैसे कैसे लगाते हैं तो सुनेगा तो पहला केस है जैसे जो formula क्या है मैं formula आपके साबने वापस लेता हूं तो formula जो था वह एक प्रस बीकी पावर एंड इस इक्वल टू जो जनरल formula है वो तो यह आपका कि आर फ्रॉम जिरो टू एंड एंड एकई पावर एंड मैनेस आर एक पावर करते जाएंगे और बढ़ाते जाएंगे इसको अम दूसरे तरी के लिखना चाहें तो एंसी जीरो एक की पावर एंड बीकी पावर 0 फिर भीकी पावर जनरलिक क्या होता फफिर एंची तो एकितर इंडम को अक3 नहीं लिखता है लूकि मतलब इसमें को नहीं रिखता यह होता नहीं होता है यहां पर आगे थोड़ा सा आपका तो स्पेशल के सब्सक्राइब की पावर जो एन हो गया है एंसी आर जिसे बात करें पहला स्पेशल के सब्सक्राइब इसकी बीचेक बीचेकर जनलों की पावर और होती है तो इसका आंसर नेगटिव निकल के आता है नेगटिव नमबर की अगर इवन पावर है तो इसका पॉजिटिव नमबर के लिए तो कुछ भी कर लो पॉजिटिव नमबर की पावर कुछ भी हो जाए पॉजिटिव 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 पॉजि पावर किया बन जागा यहां बन जागा यहां बन जागा एक उंठ चूछ। और यहां मैं माइनस दिवाए की पावर कि आ रखोंगा पूर कि निकल के वन ही आएगा ठीक है क्योंकि नेगटिव नंबर करें ऑजिए एउन नमर होता है ना एकस एण माइनस वन फिर आपके यहां पर यहां पर आप माइनस वन की पावर किया जाए वन और वन क्योंकि और ना मुलता है तो यह आटमेटर इस वाई ही निकलके आजाएगा ठीक है फिर हम आगे परते हैं सी टू एक्सकी पावर एंड माइनस तू अब यहां पर क्या आएगा माइनस वाई की पावर तू निकल के आएगा तो इसका आएगा एक्स माइनस वाई की पावर आपको फॉर्मला याद करना है वैसे मेरा सुझाब नहीं अगर लिखें तो यह निकल किया एंड सी जीरो एक्स की पावर एंड पिर आपका आगे निकलेगा माइनस एंसी वन की पावर एन-1 वाई प्लस एक और न माइनस टू और यहां पर क्या आपका वाई की पावर टू जाएगा और ऐसे हम आगे बढ़ते जाएंगे और आखरी में हम हमें नहीं पता कि एंड होगा तो आपका यह निकल की आजएगा अगर आपका एक ताम अगर नेगेटिव होती है तो आपका इस त्रेस को आप निकाल सकते वाई होब कि छुटी सी आपको समझने है आगी होगी चलिए नेक्स्ट बात करते हैं अपन अब दूसरे स्पेशल केस की इस में ने क्या किया यह बहुत बॉड़्ट केसे कई बार पूछा जाता है एक की वैलिए लिए लिए बन और बीकी वैलिए मैंने आपकी एक्स तो मतलब आपको तो फॉम्ल क्या होगा की पावर वन की पावर तुम कुछ भी ले लो चाहे और ले लो क्योंकि प्लस एंसी वन एक्स की पावर वन एक्सकी पावर अक्रता नोगा आखरी क्या होगा वागा जहाएं बहुत ही इंप्रेंट्ट फॉर्मला की तरही मान सकतना चाथा व्यूंत अच्छा था कि इसको हम निकल के आ रहा है इसको हम निकाल सकते आप देखें तो यह इंपोर्टन्ट फॉर्मॉला की तरही मान सकतना चाहते हो मानलो कि यह बहुत इंपोर्टन केसा कई बार इसम में पूछा जाता है आप सुनिए एक बात यह इस पर से कुश्चन भी आया था बहुत अच्छा कुशन आया था यहां पर ठीक है वह क्या आया था आपका रख यहां पर रख लगाएगा तो अब यहां पर प्लस वन प्लस वन प्लस वन की पावर एंट बन जाएगा विच विट्टू की पावर एंडित आप यहां पर तो यह से इसा जाएगा फ्लस ए इनसि इसकी बैलिए क्या होती है अगर नकलते हैं तो इसकी sorts और यहां से पूछा गया है तो यह इस वाले रिजल्ट से यहां से निकल के आती है चलिए नेक्स्ट केस के अगरम बात करते हैं यहां पर ठीक नेक्स्ट के अगरम यहां बात करते हैं थर्ड केस की तो थर्ड में क्या हो जाएगा आपका थर्ड में मैं एकी वैलू को इस पर मैं माइनस एक्स नेगटिव लेता हूं तो नेगटिव और एवन पावर आएगी तो पॉस्टिव आ जाएगा खुछ लिए तो यहां पर यहां पर आजागा माइनस एक्स की पावर जीरो यहां पर माइनस एक्स की पावर फिर आपका एन सी टू माइनसएट्स की पावर आप चलते रहेंगे आख रिम पता नहीं कर देना आपको क्लियर कर दिया जागा या नमबर तो आपके बास मेरा नमबर क्या है तो आप कर सकते हैं चलिए तो यह आपका हो गया अगर मैं यहां पर हर चेके यहां पर यहां पर चलता रहेगा तो वन मैनस एक्सकी पावर एंड निकल के आने वाला वाएगा वन मैनस एक्सकी पावर एंड इट विल कम आउट टू भी यह फॉर्मले काफी इंपोर्टेंट याद रखेगा है यह जो मैं आपके समझारों यह वन मैनस एक्स वन प्लस एंसी वन फिर प्लस एंसी टू और ऐसे आप चलते जाएंगे नेक्स्ट आपका नेग्टिव थाओं से एक आफरी में आजयागा आपका माइनस वन की पावर एंड इंट यह आपका निकल के आजयागा यहां से इसका फॉर्मूला इस्ट इस तरह से आपको समय प्रॉम्ला तयार हो जाता यह आपको याद रहे तो अच्छी बात नहीं आद रहे तो आप निकाल सकते हैं से ऐसा खतर पूंघांपर समझना है इसमें नोट की तरह समझना है इसके अगर हम एक्स की वैल्यू को इस बार फिर से वन लेने अगर हम फिर से क्या करें एक्स की वैल्यू को यह आप बेटाव लेने आपका देखिए कि एक से कि तो इस बार फिर से अगर हम आपका कि पर से माख के एकक्स की वैल्यू को अगर हम यहाँ पर बटा अगर को दें एकस इस वं इंडिस एक्जाम्पल उन्ली तो हम यहांपर 1-1 एन जीरो की पावर एन तो गिंपेशल ऑपर वह इन्यांटी नहीं जिरू जीरो गों यह सवाल आपको चाले ता इसकी वद्व रखाए किया होगी सिचके वन प्लस एंसी टू प्लस कि मैंस एंजी ट्री से आगे बरते जाएं बरते जाएं तो आखरी में मैंनस की पावर एं टीक है एंड़ें कभी-कभी होसकता है कि यह यह ना तो आप समझ जाएंगे की बात कर रहा है तो उसकेस में इसकी यह पूछा गया तो आपके पता जरूर होना चाहिए चली नेक्स बात करते हैं हम आपके इसके आगे ते अब हम एक एक जांपल आपको यहां पर सौल कर देदें आपके यहां पर आपका एकस्कुर्ण का होल की पावर फूर एक आपके सामने ले लिया और आपसे इसमें पूछ रहा है सवाल में कि बताइए कि सॉल्व कर रोगा जगा इस जीरो होगी तो ठीक है यहां पर हम सॉल्व करें तो बहुत सा कुछ नहीं करना आपको यहां पर पर क्या देंगे एक स्किपवर यहां पर देगी फूर मतलब यह बड़ी पावर मैनस जो पावर आपने लिए यहां पर जी फिर आपके पर एक कम कर दीजिए यानि फूर में गया वन त्री ठीक है और उतनी पावर बढ़ा दीजे नेक्स टम कि यानि इसकी पावर नेक्स्ट तो फूर सी टू एक्सकी पावर यहां पे एक स्किर हो जाएगी टू और ट्रीगाये सीगिए आपका फूर सी फ्रीव वन आपकी 3 हो जाएगी लास्ट रहू जाएगी कि समझ आपकी यहाँ फोर यो कि क्या होगी घ्स जी जरो का मतलब हो गया फोर फैक्टोरियल डिवाइट बैस राप harshटotte तो यह प्लस फॉर सी वन पर सी जब भी आपका इसा आता है तो यहां पर रहए इंट्व की पावर 3 इंटू 3 बाइए एक्स आगे दिखते हैं तो फॉर सी टू तो फॉर सीटू क्या हो जाए आप सॉल्ब करना चाहते हैं पर सकते हैं तो से गया तो यह फूर इंटू थ्री बनेगा और यह तो यह तो बन जागा तो सिक्स एक्स स्क्वेर और यहां पर आजागा आपका तिक्स नाइन बाइ स्क्वेर डिए फोर्थ यह भी आपका 4 रही न करके आजाएगा एकस इंटू 27 गाय एक्स क्यों बन जाएगा प्लस फॉर्प फिर से खाठी का बन ही और यह अब एक स्क्वेर प्लस यह एक से यह एक स्क्वेर बने गए यहां पर एक स्क्वेर एक स्क्वेर था आपका एक स्कुर की लिखा यहां तो यहां पर एक स्क्वेर एक स्क्वेर एक स्क्वेर बन गया ठीक है यहां पर यहां पर यहां पर आपका फॉर आता फॉर में से कट तो यहां पर आपका निकल आजाएगा ठीक है अब सही है यहां से कर गाटेंगे तो यह कटेगा इसका इस बार यह क्या होगा यह स्क्वेर है जाएगा तो यह आपका यह आपका निकल के आजाएगा तो बड़ा सिंपल होता है को यह बड़ी बात नहीं इस पर ने में पर सिंपना आप इसका यूज क्या होता है आप देखेंगे इसके यूज के आगर बात करें तो इसका जो यूज निकल के आता है कि जैसे आपको बूलागया कोश्ण में सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर सकते हैं दूसा तरीका क्या बोलता है कि हम थोड़ा दिमाग लगाएं तो मैं सब्सक्राइब करने पड़ेगी पर यहां पर यहां माइनस से प्रॉब्लम नहीं उतंते ही होतना चाहिए तो आपको नीजिन माइनस कोई लिएक्रे शौल करो तो यहां पर माइनस टूपावर जीरो फिर आप फाइन सी वन हंड्रेट की पावर और यहां सब्सक्राइब 5c 200 की power काम ठेज़ाएगी 3 और माइनस 2 की पावर आपके बढ़ती जाएगी टू जी फाइव सी 3 पांच तक हम लिख सकते हैं तो हम मैं पांच तक लिख रहा हूं फाइव सी तू तरी हो जाएगी नेक्स टर्म क्या जाएगी है नेक्स टेम लिखो तो फाइव सी फोर इन्ड्रेड की पावर और मैंनेस तू की पावर बन हो जाएगा तो इस तरा से आप रिस करने का जैसे कभी-कभी सवाल कुछा जाता है कि आपका टैन थाउजन में और आपका तरीका यही होगा कि इस तरह के सवाल आपसे पूछे जाते हैं कि देखिएगा इस तरह की सवाल पर आपको जाते हैं कि वन पॉइंट जीरो वन की पावर यहां पर मैं लगाती है आपकी एक लाक और आप से पूछों दस हजार इन में से बड़ा कौन है अब देखने हैं तो यह बहुत बड़ा नंबर है और यह तो वन की पावर ही तो है कि देखिए होगी कि थोड़ी सी मेहनत का कितना फरक पड़ता है देखिए जीरो पॉइंट नाइन नाइन की पावर कर आप हजार करेंगे आप सो करेंगे तो इसमें देख रहा है जमीन हासमान का फरका तो वही बोलता है कि आपको सिर्फ एक नंबर वन को पार करना है एक आपको को सकते आपके जिन्देगी चेंज रहेंगी तो वह वहला मोटी रहता है तो पूछता है कि इन वे से कौन सा बढ़ा होगा विच वन इस ग्रेटर तो देखने में बनी रखता है नहीं तो वन की पावर ही तो है वन की पावर तो कुछ भी करते जाओ वन ही आएक कि इसको आगे मैं सॉल्व करों तो देखिए यहां पर क्या है आपका अगर आप एक काम करेंगे अगर आप दस हजार भी कर देंगे तो भी दिखना बहुत फरक आएगा लेक्स से दसारी करें ठीक है ऐसे तो कोई फरक नहीं पड़ेगा बहुत बढ़ा ही होगा अगर दस बढ़ा होगे तो एक लाक़ दुबढ़ा हो गई ठीक है मैं इसको भी क्या करता हूं दस हजार करेंगे अगर बढ़ते जाएंगे तो आप ऐसे बटते जाएंगे एक जिरो और बहाद लोगे तो यहां पर बढ़ा दिया निए टिक है तुमारी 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 और साथ में किया जिरोपट जिरोवन की पावर वह तो जिरोगा उसमें तो सूचना ही नहीं नेक्स बात करें हमें आपको दस हजार भी तो कोई फरक नहीं पड़ेगा आपको यहां पर जिरो पॉइंटू इस तरह से रहोगे तुमारी नहीं आएगा आएगा आपको दस लाख पर यह तीन चार पंच्छ है ठीक है यहां दस लाख भी आपका सब्सक्राइब है कि मेरी गलती है कि मैंने दस लाख की लिए चाहिए तीन जीरो तीन जीरो ठीक है इस तरह से फिर यहां पर फिर से सी टू इंटू जीरो पॉंट जीरो वन का स्क्वेर ऐसे बढ़ते चलेगी अब यह देखिए इसकी वेलू बड़ा क्याने किलके आएगी इसकी वेलू निकलके यहां पर आएगी एक दस लाख चैजिरो इंटू जीरो पॉंट जीरो वन प्लस यहां पर फिर वह तो खेला यहां कि आप ज़का दस हजार तो दस लाख होना जरूर यह वेटा ठीके दसलाख लूगर अगर दस यह अगर दस हज़ार प्लस डास लाख से च्छोटा नमबर हुआ तो तो यह देखोगे कि यहां पर लिखा क्या हुए जो वह निकल यहारा थे दस हजार तो यह दस अगर यह नंबर तुम्हारा दस लाख से छोटा होता है तो इसकी वैलु क्या होगी इस से छोटी देगी तो इस केसमें क्या पूलेंगे वन पॉइंट जिरू वन की पावर जो दस लाख है आपकी ठीक है वह आपकी बड़ी होती है आपकी दस हजार से लेकिन अगर गलती से ऐसा हो गया कि आपकी वन पॉइंट जिरू वन की वेलू अकर एक लाख भी रहे गई ठीक है एक लाख भी तो आपको दस हजार से छोटा होगा तो यहां पर नेक्स्ट जो टॉपिक बनता है जो नेक्स्ट कैटेकरी बनती है वह बनती है आपकी जन्रल एंड मिडल तम जन् एक सवाल बनते हैं बहुत सब्सक्राइब कर लिए ठीक है बीच में बीच वाले टर्म कौन सी होगी और जन्रल टर्म तो खेर मैं बताई दिया हो और और गभी यह भी पूछता है आपसे कि पूरे बाइनोमिल एक्सपेंशन में कौन सी वो टर्म है जो कि आपकी एक्स से प be a general return सब्सक्राइब करा कि यहाप है और आपका a plus b k po i have a plus b k po n लिखा हुआ है तो इसकी जैनरल डम को 儿 भी तर्ण सी निकले हैं एन के चलते हो आप की वहाइशा क्या लेकर चलते हो जिरो लेकर चलते हो पहली सबसक्राइब यहां आर प्लस वन से रिप्रेजन करने के कुशिश करते हैं अब देखिए यहां पर बात करें तो यह क्या होद है कि आपकी एंसी आर एकी पावर यह मैं लिखवा चुब हूँ आपको एंड माइनस आर बी की पावर फिर से समझेंगे यह आपकी क्या है जनरल टर्म है इसको एकी पावर एन बी की पावर जीरो यह प्लस एन सी ऑन एक यह की पावर एन मैंस चीपिकी पावर आपको nggak cans himself कि यह भी फूरे ऐसी ह्यां सि वूरे था मियुक्रत आपको पहले ही टोतल टाम केतनी होती होती है फोतल टोती है वह क्या होती है आपकी यह क्लब आपकी स्टूब संभागी यह क्या है यहां प्रॉब्रम्स यहां फैसे लास्ट के अगर तो लास्ट मिल्प याने आपकी ऐन प्लस वन टोटल टंप कर्थी ऐन प्लस वनत्थ ना यह क्या आरे कि यहां पर आपकी आयन है तो आरकी कम चल रहे हर बार हर बार आप देखोगे ना जो फॉस्ट मैं पर से लिया है ताकि आप जो satisfying करते हो से मैं आपसे बोलूं कि जब i.e. मैं आपसे बोलता हूं कि मझे वह रे टम निकार के मताओ जब i.e. यह होती ह्यूद है तो यहांपर देखते है तो एकी पावार थू यह होगी ना लेकिन यह कौन सी है क्या यह रहां सब्सक्राइब करते हैं कि यहां पर देखते हैं कि यह जो सब्सक्राइब नहीं इसी लिए हम क्या बोलेंगे इसको थर्ड टम बूलेंगे बच्छों के पाप विखेर देता है तो इस चीज से रहना है आगे बात करते हैं अगर हम यहां पर बात करते हैं कि आपका मिडल टम के लाइगी इस पे अगर अगर हम बात करें आपर तो मिडल टम कौन से होगी बटा बहुत सिंपल साथ समझाना कोई बहुत पीज़ी वाली चीज नहीं है तो देखो डिपैंड करता है कि एन की वेलु क्या है और है एवन होती है मेरी एन की वेलु क्या होती है अगर इवन होती है तो हमें सब को यह सब्कित्म की होंगे नबर अक्रम्स अपके होती है ऐन फ्लस वन ठीक है अगर है तो यीवन प्लस वन आउसर आगा और निकल के आएगा और निकल के लिए मेरे पास में कितनी होगी आपके तीन और नमर तो एक दो तीन यह होगी तो मैं के स्कूल होगा यह मेरी मिडल टॉम होगी ठीक है उसी तरह से उसी तरह से अगर मैं यहां पर बात करना चाहता हूँ कौनसी होगी तो आपके वह लोगे कितनी में कर ने सकते में घ्रव टॉम यहां पर गड़ी हो जाएगी यहां पर ढ़ने चो आपकी मिडल टर्म हो जाएगी वो कौनसी होगी वो हो जाएगी आपकी एन प्लस वन ठीक है प्लस वन बाइट इस तरह से आप निखाल हो गए तो यह और यह आपकी लास्ट तो फस्ट प्लस लास्ट यानि एंट प्लस वन प्लस वन डिवाइड बाय तो यह आपका निकल जागा तो मिडल टम क्या बन जाएगी आपके यहां पे जब एन की वेलू या फिर इसको और अच्छे से बोना चाहें तो हम उसको और अच्छे से बोना चाहें तो हम उसकते एन बाय टू प्लस वन अथ टम जो होगी आपकी वह आपकी हो जाएगी तो मैंने बताभाबके हो तैंड की आपकी और यहापके हैं यहां पर हमनेके आ लगे बाता है इसमें थोड़ा से पंगा आता है क्यों कि यहां पर आपको दो मिल जाएंगी तो आपको दोनों को मुआ को दोनों क्या मान लेंग 말씀 कि मीडल ऱम्स मान लेंगे मिडल घ्री तो मान लेंगे तो इहां पर क्या करेंगे आपका तो हम आप का जयमी क्या करेंगे कि आप लुऑ तो कैसा निकालेगे सिंप्ल सेफिए लगा कि एन बाइटू के एक कम और एड़ा थू के बस खतम तो इसमें क्या पूलेंगी आपका जो मिड्ल टम्स होंगी इस दो मिड्ल टम्स पर साथ प्लॉप टो ऐन की यह डोगी कि जस्ट नेक्स टम होगी ठीक है यह दोनों को माल लेंगे ठीक है आर यह और बोद मिटल टम जब आपके एंड क्या होती है जब एंड की वेल्व बेटा मेरी और होगी तो हम ऐसा माल लेंगी ठीक है भंता है और सवाल जो यहां से बनता है वह बनता है और की तरह वह बनता है यहां सवाल है यह कोई की मतलब कोई कंसेप्ट तो मैं आपको समझाइब होगा है यहां पे इंडेपेंट औफ एक्स का मतलब हो जाता है कि उसमें आपका कोई भी एक्स का नाम ने आट जाहिए एक्जांपल समझते है जैसे मैं निख दिया आपका एक्स प्लस वन बाई एक्स की पावर मैंने यहां पर लगा दी आपकी लेट से टू एंड लगा दी अब बोलता है कि फाइंड द लुक्ष इंडिपेंडेंट ओफ इस अप्लस एंडिपेंट आपकस मतब उसमें इक्स का नाम नहीं आना चाहिए अब देखिए ऐसा हो क्यों रहा है ऐसा हो इसलिए रहा है कि जिए आप इसकी पावर को खुलोगे क्या निकलके आगा यहां पर एंसी जीरो एक्स की पावर टू एंड प्लस एंसी वन एक्स की यहां पर यहां पर एक्स की पावर टू एन माइनस टू यहां पर एक्स की पावर इसको काट की यहां से काट के टूए इन माइनस फूर बना देगा ऐसी आपकर यह बना देगा एसे करके चलता रहेगा थी पावर धूल है तो तो क्योंकि पावर को आप देख रहेगा कम होती जा रहीत तो एक हैं ऐसा हो सकते हैं कि कोई और रेंडम पावर होगी जहां पर आपका जहां पर क्या होगा तो यहां पर यहां पर तो सकती है कोई ऐसे टम आ सकती है किए जहां पर आपका टुए और यहां पर टू आर हो जाएक गी जब आर की वैल्यो एन होगी तो उस टाइम पे जब Milk होगी कि उस टाइम पर आपकर क्या होजाँ हरा वो उस टाइम पर ट्रम मिलेगी मिलेगी आपको चर्क कि और यहां पर एक्सिक Black Marian माइनस लिखोगे यहां पर ऑन एक्स की पी पावर की आ जाएगी मन्पे यहां पर भी आजाएगी व्हे दिखोगे यहां पर तो 2NCN और यहां पर एक्सकी पावर एंट इंट वन एक्सकी पावर एंट यह कट जाएंगे ना तो आपको क्या बचके आ रहे है जो कि आपकी एक्सका नाम नहीं आ रहा तो यह कहां मिले आपको एन लेकिन यहाँ पर समझदारी एक बहद कि आपको दिखानी है वह बहुत इंपोर्टन चीज है जो यहाँ समझ नहीं है तेखो आर की वेलू जब आइन होती है तब आपको आपको एकस के लेकिंटे लेकिन वो टम कॉंसी होगी कि जो कॉंसी टम है जो इंडिपेटन्ट है दम इंडिपेटन्ट जू हो जाएगी या दखना हम यहां पर मैं इस तरह समझाइगे यहांपर जो आपकी एंड प्लस वनत्र टर्म होगी वह आपकी इंडिपेंडेंट होगी एस एक्जामपल समझता हूं एक वार इस पर सवाल आये वह एक्जाम है तो सुन जो जैसे मान लीचे एक्जामपल के लिए आपसे बूला गया कि फाइव एक्स प्लस तो हमेशा होगा भी इंड लगा दी हैं पर फिफ्टी एट लगा दी अब आप से पूचला हैं अधा इंडिपेंडेंट और उफ एक्सत की आटीन तरह के सवाल पूछ जा सकते हैं इसमें तीन तरह की सवाल पूछ जासे हैं तो आपको नहीं करना आपको लेना है कि लिट से वह आर जहां पे कोई आ क यहां पर यहां पर यहां पर आज़ागा टूबाय एक्स स्क्वेर की पावर और यह तो यहां पर अगर आपको अगर आप चाहते हों अगर आप चाहते हों कि आपके टर्म पर यहां पर यहां पर है यहां पर आपकी पावर काटनी चाहिए क्सकी पावर कि आजएगी एक-स about-3 AH आपकी पावर आजय किंब्धर data आपकी एक सब्सक्राइब तो समझाना अपकी होगी तो देखे इसको करते हैं यह अब मैंने बोला कि अगर इंडिपेंडट चाहिए तो मझे इसकी वैल्यक्त नहीं है यहां से एंक वैल्यक्त जायगी आपकी तो बैटा जहां पर आर्क सवाल होगे आर्क सवाल होगी इस ताइम पर यह तो टर्म क्या हो जाएगी उस टाम पर आपका टू की पावर नाइनटीन तो यह टर्म होगी जिसमें आपका एक्स नहीं आएगा इसमें एक्स लिखने की जोगी है और अच्छा वह कौन सी टर्म है और यह क्या है यह प्लस वन आर की आपकी 19 है तो याद रखेंगे वह आपकी टी नाइटीन प्लस वन या वह तर्म होगी जो की इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स होगी तो यह तीन सवाल बनते हैं कि आर की वेल्यू च्यांगी वहां पर और उस सबसे ज्यादा बच्चे जो गलती करते हैं वह इस पार्ट में गलती करते हैं तो आपको एक टम बढ़ाके लिखना है क्यों कि आर आपका जीरो से स्टार्ट होता है लेकिन हम जब टम गिनते हैं तो पहली टम को जीरो वाले इसको भी हम वन का नाम लेते हैं आपको यह सवाल आपको निकल के आने पीचेगे अच्छे सब्सक्राइब करते हैं और किसी भी तरह का डाउट हो तो पूस्त रहें तैंक यू वेरी मच टेक केर एवरीवन